हेलो दोस्तों, आजकल bollywood की तीसरी से चौथी फिल्म Remake होती है। अब कुछ bollywood फैंस को बुरा लगेगा, वो अलग बात है, लेकिन सच में होती है। लेकिन एक मिनट, आज की इस वीडियो में हम bollywood की टॉप फाइव remake movies के बारे में बात करेंगे। शायद आप लोगों ने देखा भी होगा, अगर नहीं देखा तो देख सकते हैं, क्योंकि ये सभी फिल्में अपनी ओरिजिनल फिल्मों से एक लेवल ऊपर या यूं समझ लो एक बेहतरीन फिल्म सामने निकल कर आई थी। नंबर वन पे है hera feri. akshay kumar, सुनील शेट्टी और परेश रावल की hera feri, जिसे आज भी कल्ट क्लासिक कॉमेडी मूवी माना जाता है। यह फिल्म भी मलयालम फिल्म रामोजी राव स्पीकिंग का Remake है। इसके डायरेक्टर भी सेम ही हैं। इन दोनों ही फिल्मों को एक ही डायरेक्टर ने बनाया है। पर आज फिल्म hera feri इतनी ज्यादा पॉपुलर है कि original movie Ramoji Rao speaking को कोई भी याद नहीं करता, क्योंकि इस फिल्म hera feri के सभी कैरेक्टर आज भी सभी लोगों को अच्छी तरह याद है। अब bollywood की दूसरी फिल्म दृश्यम है। दृश्यम पार्ट वन हो या पार्ट टू, यह दोनों ही फिल्में ऑडियंस को काफी ज्यादा पसंद आई थी। दरअसल यह फिल्म भी मलयालम की फिल्म दृश्यम का ही Remake है और इसमें हमें एज ए लीड कास्ट में अजय देवगन के साथ तब्बू भी देखने को मिली थी, जिन्होंने बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया था और इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया था कि यह फिल्म bollywood की टॉप Remake फिल्मों में नंबर वन पर आती है। अब bollywood की तीसरी टॉप Remake फिल्म है भूल भुलैया। 2007 में आई akshay kumar की bollywood फिल्म भूल भुलैया, जिसके अंदर हमें akshay kumar के साथ विद्या बालन भी देखने को मिली थी। यह फिल्म भी रजनीकांत की तमिल फिल्म चंद्रमुखी का Remake थी, जिसके अंदर हमें ठीक वैसा का वैसा ही कॉन्सेप्ट देखने को मिला था, बट चंद्रमुखी के अंदर हमें सच में चुड़ैल दिखाया गया था और भूल भुलैया के अंदर हमें बीमारी बताया गया था। बस इतना ही फर्क दोनों ही फिल्मों के अंदर था, लेकिन उसके बाद भी भूल भुलैया एक बेहतरीन फिल्म निकलकर सामने आई थी। अब bollywood की चौथी टॉप Remake फिल्म है कबीर सिंह। संदीप रेड्डी वांगा एनिमल मूवी से बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो चुके हैं, पर 2019 में शाहिद कपूर के साथ कबीर सिंह मूवी को लेकर आए थे, जो उस टाइम काफी ज्यादा फेमस भी हुई थी और वह फिल्म शाहिद कपूर की करियर की सबसे बड़ी फिल्म थी, जो संदीप रेड्डी वांगा की तेलुगु फिल्म अर्जुन रेड्डी का Remake थी, जिसके अंदर हमें विजय देवरकोंडा देखने को मिले थे। तो आप लोगों ने कौन सी फिल्म देखी है, प्लीज comment बॉक्स में जरूर बताइएगा। अब bollywood की पांचवी टॉप Remake फिल्म है वांटेड। वैसे सलमान खान एक बेहतरीन एक्टर हैं, जिनकी ज्यादातर फिल्में ब्लॉकबस्टर ही होती हैं, लेकिन सलमान खान की जिंदगी का एक ऐसा दौर भी था जहां पर उनकी लगातार फिल्में फ्लॉप हो रही थीं। तभी उन्हें बोनी कपूर ने वांटेड फिल्म ऑफर की, जो ऑलरेडी साउथ में दो बार बन चुकी थी। एक के अंदर थालापति विजय तो दूसरी के अंदर महेश बाबू। तो इस फिल्म का Remake बनाना काफी चैलेंजिंग था और सलमान खान ने यह चैलेंज एक्सेप्ट किया और हमारे सामने सलमान खान की मोस्ट अवेटेड वांटेड मूवी सामने निकल कर आई, जो सच में एक बेहतरीन फिल्म थी। तो आप लोगों ने कौन सी फिल्म देखी है और कौन सी नहीं देखी, प्लीज comment बॉक्स में जरूर बताइएगा।